वो तो काम बहुत ही अच्छा कर रहे हैं और इसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है लेकिन बहुत-बहुत धन्वाद ही बोल सकता हूँ मैं उनको सबसे पहले तो मैं अन्मोल जी को बहुत-बहुत धन्वाद देना चाहूँगा कि वो इस मैटर पे लेकर और फिल्म बना रहे हैं इसलिए सबसे पहले मैं उनको धन्वाद करूंगा दूसरी बात यह है कि अधिक पैसे से अच्छा एजूकेशन प्राप्त हो यह मैं नहीं समझ सकता कि कैसे प्राप्त कर सकते हैं लेकिन यह है कि हमारे देश में ज्यादा कर लोग अभी भी 80% जनता है जो गाउं से जुड़ी ही है और वो इतना पैसा ख हना कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि अगर एजूखेशन अच्छा होना चाहिए पैसा नहीं एजूखेशन दिया जाय तो ही चात्र और चाल आरे बढ़ सकते हैं देश का नाम रौशन कर सकते हैं तो आज की जो चल रहा है जो दुनिया भर के जो पैसे खर्च किये जा रहे हैं, कोची और बगेरा है, ये सब इस शेतर के उसमें इतना पैसे का कोई मतलब भी नहीं है, पहले भी हम पहले बारे पुराने समय में जब क्या नम से आश्रम चलते थे, गुरू पढ़ाते थे, तो उस समय कौन सी ऐसी फैसिलेटीज थी, लेकिन उस समय भी लोग खूब एजुकेटेड होते थे, सब पड़े लिखे थे, तो इसी तरह से हम भी जानते हैं, कि जितने विद्याले हैं, इन्हें विद्यालों को इमानदारी से एजुकेशन देना चाहिए, पैसे को तोल के नहीं यह जो नियम गौर्णेंट में लगाया है, यह वास्तम में गलत नियम है, जब इस्टूटेंट को यह पता है, कि हमको कोई फैल करने वाले नहीं हैं, तो इस्टूटेंट उन्हें तो इस्पड़े में तो अध्यापकों की नहीं सुनेगा, घर पे उनके पैरेंट्स की नह इसलिए गवर्मेंट को ये रूल बदल करके कम से कम एक मोका देना चाहिए लेकिन फिर भी अगर जो रजल्ट फैलका है तो फैलका होना चाहिए बच्चे में भे रहेगा और बच्चा ध्यान से पड़ेगा बच्चों की बच्चों का भै बविल्कुल खतम हो गया है हम नहीं चाहते हैं बह दिखाना है बच्चों को लेकिन बह के बिना पड़ाई नहीं हो सकती है पह निच्चित है इसलिए जो भी पेरेंट्स ने पेरेंट्स भी आज खल चोटी बातों पर चोटी चोटी बातों पर विद्या ले आ जाते हैं, जगड़ते हैं, लड़ते हैं, यह अच्छी बाते नहीं है, क्योंकि हम भी हर अध्यापक का नियम होता है और उनका धे भी यही है, अग बच्चे का सारवंगिन विकास करना, और सारवंगिन विकास होगा, तब ही यह अध्यापक बच्चों को पेरेंट से भी ज्यादा उनको क्या नम से चाहते हैं, उसके बावजूद भी ज़्यादा कर मीडिया को दिख लिजिए आप, जादा कर मीडिया को दिख लिजी आप, मीडिया ने आज रिकिये है कि कोई छुटी सी बात होती है, सीधे मीडिया में जाती है बातें इसे अध्यपक भी बच्चे पर ज्यादा प्रेस नहीं करता है ठीक है पढ़ा दियो उसने यूग है और बहुतिक यूग होने के कारण लोगभग पैसे के पीछे द्यादा दोड़ने लगे जो एक धे था अध्यापक का जो देश था उससे भटक चुके हैं इसलिए सब यह तो गवर्मेंट नोकरी चाहते हैं या कोई अच्छी मूटी तंखा वाले कोई क्या नम से सर देये हैं उस देयको ध्यान रखें और बच्चों के भवश्य से खिलवार ना करें जो भी अध्यापक अध्यापक की लाइन में है वह इमानदारी से बच्छों को अपना पूरा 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 ज्ञान देने की कोसिज करें देखो ऐसा ही जैसे दिस तरह से टीचर के खिलाब जो कारवाई होती है पैरेंस के खिलाब भी कारवाई होनी चीए उनको कौन ने अक दिया है किसी भी गुरुजन से जाके अध्यापक से जाके बत्तमीजी से बात करें हाँ ठीक है तरीके से कोई भी मैटर होता है तरीके से हम बैट करके शुल जा सकते है कोई बी बात कोई ऐसा कोई इस्यू नहीं होता है जिसका कोई समाधान नहीं होता है तो उसको सांती पूर्भक बैट करके हैं और अगर जयादा भी परिशा नहीं है तो कोई ऐसा एक्ट बनाना चाहिए गौश्मेट्ट को जिसके दुआर हम गारजेंस को भी उससे कंट्रोल कर सकें अगर कोई मान लीजिए बच्चे के भविस्य से बच्चों के भविस्य से जुड़ी होई फिल्म है और उससे सुदार हो सके एक बच्चे में भी अगर सुदार हो जाए तो हम धन्वाद के पात्र अपने आपको मानेंगे क्योंकि बच्चे का भविस्य एक ही बच्चा सारे देश को बदल सकता है सबसे बड़ी बात ही है इसलिए हम पूर सपोर्ट करेंगे ऐसे अगर कोई एजुकेशन से सम्मंदित अगर कोई फिल्म बनाए अगर अनमोल भीया तो हम पूरा सपोर्ट करेंगे उनको इस बात के लिए वो तो काम बहुत ही अच्छा कर रहे हैं और इसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है लेकिन बहुत-बहुत धन्वाद ही बोल सकता हूं उनको वो इस प्रकार की मूवी बना रहे हैं उनके लिए सहर दैसे बहुत-बहुत धन्वाद मैं अपने सभी विध्यारतियों को इस म सकते ह्तान भाब मैं सकेत